सो हेलो बच्चों, welcome back to the channel. बच्चा आज हम लोग सवाल करने वाले हैं kinetic theory of gases and Thermodynamics की। Very very important, very high weighted chapter. Total हमसे 19 सवाल पूछे गए थे JEE Main 2024 April Attempt में, एंड इसका भी printable फॉर्मेट का PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, पिन कमेंट में है। रिकमेंडेड है कि आप इसे डाउनलोड करके टाइम बाउंड मैनर में सॉल्व करने का प्रयास करें। और सिर्फ 2024 ही नहीं जनाब, यहाँ पे 2020, 21, 22, 23 सभी के every single previous year question properly यहाँ पे डिस्कस्ड है। अगर सवाल में कोई गलती है तो वो भी यहाँ पे बताया गया कि सवाल में गलती क्या है। ठीक बात है। एंड इस सेशन में भी आपको एक से दो सवाल में इतनी बड़ी बड़ी गलतियां हम देखने वाले हैं जो कि अमूमन 99.9% जगह उसका गलत सोल्यूशन दिया हुआ है, जो कि बच्चों को कंफ्यूज कर रहा है। ठीक है, चलिए हम लोग इसको शुरू करते हैं। सभी चैप्टर्स के PYQs के डिस्कशन का प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। Chapter Wise playlist का लिंक है वो। चलिए शुरू करते हैं। ये हमारा सबसे पहला प्रश्न है, हमसे पूछा गया था सर ये फोर्थ अप्रैल शिफ्ट वन में आपको इस सवाल में प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है, और फिर ideal gas having three different densities rho one, rho two and rho three, right, which of the following is correct. So basically हमें डेंसिटीज में रिलेशन को पता करना है। बढ़िया है सर। <clears throat> अब देखिए आ, ये सवाल में भी थोड़ी सी और फिनिशिंग की जा सकती थी एनटीए की तरफ से। उन लोगों को क्या करना चाहिए था, ये जो भी आपको लाइंस है ना उनको शो कर देते कि भैया इसको अगर एक्सटेंड करोगे तो ये ओरिजिन से ही पास करेगा। ये कर देने से क्या है कि there is no scope of any confusion. तो भैया क्या तो आपको फॉर्मूला रटा हुआ हो या फिर आप इसको उसी समय निकाल सकते हैं। P V is equal to N R T, number of moles की जगह आप लिखते mass upon molecular mass into R T. बढ़िया है सर। आप यहाँ से कैपिटल एम को लेफ्ट साइड ले जाओ, या फिर एक काम करो ना, सिर्फ कैपिटल वी को राइट साइड ले जाओ, तो mass upon volume is density, so rho upon M R T. तो भैया हमको यहीं से दिखाई दे रहा है कि pressure is directly proportional to temperature. तो भैया पी वर्सेस टी का ग्राफ आपको पासिंग थ्रू ओरिजिन है। एट the same time आपको जो ये वाली क्वांटिटी है वो उस ग्राफ का स्लोप हो जाएगा। तो हम देख सकते हैं भैया जहां पे स्लोप ज्यादा है, क्योंकि भैया आपका एम तो सेम है ना, सेम आइडियल गैस की बात की जा रही है यहाँ पे, तो भैया आपका यहाँ पे एम सेम है, आर कांस्टेंट है, तो सिर्फ और सिर्फ खेल डेंसिटी पे हो रहा है। तो भैया जिसका स्लोप ज्यादा होगा उसका डेंसिटी भी ज्यादा होगा। हम देख सकते हैं कि सर ये वाले का स्लोप सबसे ज्यादा है, फिर इसका है, फिर इसका है। तो हम कह सकते हैं कि सर यहाँ से रो वन जो है वो रो टू से ज्यादा है और रो टू रो थ्री से ज्यादा है। रो वन रो टू से ज्यादा है इस ऑप्शन में दिख रहा है, ये पॉसिबल नहीं है। रो थ्री रो टू से ज्यादा हो पॉसिबल नहीं है, रो टू रो वन से ज्यादा हो पॉसिबल नहीं है। तो option number two is the correct answer. ठीक है सर, बढ़िया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। भाई साहब ऐसे सवाल क्यों पूछ रहे हैं, इतना डायरेक्ट क्वेश्चन है ये।
The translational degree of freedom and rotational degree of freedom in C H four. तो भैया ये तो आपको एक पॉलीएटॉमिक गैस है, राइट, नॉन लीनियर भी है, सही बात है सर। तो भैया यहाँ पे आपका ट्रांसलेशनल रोटेशनल दोनों ही तीन तीन होने चाहिए, यानी कि सर ऑप्शन नंबर टू जो होगा वो सही जवाब होगा, ठीक है ना। इसमें तो कोई सोचने वाली बात थी नहीं, पांच सेकंड का सवाल था ये अपना। अच्छा, ये सवाल आपको पहले भी PYQs में आ चुके हैं और इस, इसी सेशन में आप इस सवाल को यहाँ पे भी देखोगे और आगे जाके भी सेम सवाल देखोगे, same language same options also, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देख लो। A sample of gas at temperature T is adiabatically expanded to double its volume, right? तुम्हारे पास पहले टेम्परेचर T है, वॉल्यूम V है, बाद में तुम्हारा टेम्परेचर TF है और वॉल्यूम 2V हो जाता है, डबल हो रहा है, एंड एडियाबैटिक प्रोसेस है। आपको सवाल में गामा भी दे रखा है थ्री बाई टू, तो कहीं ना कहीं तुम यहाँ पे T final निकाल सकते हो, है ना, T V gamma minus one. तो भैया three by two minus one कितना होगा, half is equal to T F two V gamma minus one, यानी कि सर हाफ। सर यहां से v to the power half, v to the power half मरेगा एंड टी एफ सर हमको हो जाएगा टी अपॉन रूट टू। अच्छा, the work done by the gas is how much, तो भैया वर्क डन बाई गैस आपको होता है कितना। अब Thermodynamics में ये सब फॉर्मुलेज अपने को एकदम टिप्स पे होने चाहिए। नंबर ऑफ मोल्स हमको सवाल में कहता है कि वन है तो उसको वन ले लो। डेल्टा टी है यानी T final minus T initial upon one minus three by two, बढ़िया है सर। ये हो जाएगा अपने को माइनस हाफ, तो माइनस साइन को ऊपर भेज देंगे और टू को भी ऊपर भेज देंगे, तो सर ये हो जाएगा टू are और ये हमको हो जाएगा T initial minus T final. अच्छा, इनिशियल टेम्परेचर टी है, final temperature T by root two है, देखो ना अभी अभी हमने सॉल्व किया है, बढ़िया है सर। तो सर एक काम करते हैं, टू को अंदर भेज दो और टी को बाहर निकाल लो, तो भैया R T two minus root two, यानी कि सर ऑप्शन नंबर वन जो है वो अपने को नहीं, not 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 one, option number four जो अपने को सही दिखाई दे रहा है, टू माइनस रूट टू, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, है ना। ध्यान से देखिएगा। If the collision frequency of hydrogen molecules in a closed chamber, right, closed chamber at 27 degree Celsius is Z, then the collision frequency of the same system is how much? भैया हमको यहाँ पे सेम सिस्टम यानी कि आपका जो भी चेम्बर का उस समय वॉल्यूम है उसी वॉल्यूम की यहाँ पे बातचीत कर रहा है। तो भैया जब आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है यानी कि आपका एन जो होगा ना, number of molecules per unit volume, वो भी आपका कांस्टेंट हो जाएगा, वो भी आपका कांस्टेंट है। यानी कि सर हमारा यहाँ पे जो मीन फ्री पाथ है वो सर फिलहाल के लिए कांस्टेंट है। तो आपका जो मीन फ्री टाइम होता है that is proportional to your mean free path upon your मीन स्पीड ले लो, राइट। अब यहाँ पे कई किताबों में आरएमएस ले लेता है, कई किताबों में एवरेज स्पीड लेता है। मुद्दे की बात यह है कि भैया इसके साथ कांस्टेंट है and velocity is proportional to root of temperature, यानी कि sir mean free time is something like this. बढ़िया है सर, लेकिन हमको टाइम का तो जिक्र कर नहीं रहा, हमसे बात कर रहा है फ्रीक्वेंसी। तो भैया frequency would be inversely proportional to, right, this, so frequency is directly proportional to root of temperature. तो खेला खत्म। हमको कहता है कि भैया पहले ये z है, z है एंड नया हमको चाहिए तो उसको z prime मान लो। पहले आपका टेम्परेचर कितना है 27 डिग्री सेल्सियस यानी कि 300 केल्विन, और बाद में है आपको ये 400 केल्विन, तो दोनों शून्य आपको यहाँ से मरा, तो सर हमारा z prime हो रहा है two two Z divided by root three, that is your option number three. ठीक है सर, एकदम एकदम क्लियर होना चाहिए। चलिए सर, अब देखिए ये सवाल में आपको प्रिंटिंग मिस्टेक था एनटीए की तरफ से, हमने वही प्रिंटिंग मिस्टेक यहाँ पे भी रखा हुआ है, इसको हमने चेंज नहीं किया है। आपको पता चलना चाहिए कि एग्जाम में किस प्रकार की गलतियां थी। उन्होंने यहाँ पे प्रेशर के बाजू में यूनिट लिखा था cubic centimetre, right, centimetre cube, और यहाँ पे वॉल्यूम में लिखा था आपको प्रेशर का यूनिट किलो पास्कल। जाहिर सी बात है कि यहाँ पे आपको सीसी होगा और यहाँ पे किलो पास्कल होगा। क्योंकि ये बहुत ही ऑब्वियस सा मिस्टेक था इसलिए शायद उन्होंने इसको बोनस में नहीं डाला, इसका आंसर उन्होंने दिया। ठीक बात है। हमसे कहता है the heat absorbed by a system in going through the given cyclic process is how much. यहां पे इनको हीट एब्जॉर्ब्ड की जगह लिखना चाहिए था the total heat exchanged throughout the cycle, right. तो थोड़ा सा उनको शब्दों के साथ केयरफुल रहना चाहिए, जिससे जो बच्चे बहुत अच्छी तैयारी करके जाते हैं उनको कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि उन उनका जो आंसर है वो पूरे एक कंप्लीट साइकिल के हिसाब से ही उन्होंने सॉल्व किया है। एक पूरे साइकिल में आपको डेल्टा यू जीरो होगा, यानी कि आप कहते हो कि delta Q is equal to your delta W. तो सर डेल्टा क्यू सॉल्व करना है तो वर्क डन सॉल्व कर लो, राइट, वर्क डन सॉल्व कर लो। साइक्लिक प्रोसेस है, क्लॉकवाइज है, राइट, क्लॉकवाइज है, आपका वॉल्यूम एक्स एक्सिस में है, आपका वर्क डन पॉजिटिव निकल के आएगा। यहाँ पे वर्क डन कितना होगा सर, तो पाई आर स्क्वायर। अब पाई आर स्क्वायर में क्या करना, एक रेडियस ये वाला लो, एक रेडियस ये वाला लो आर वन, और एक रेडियस जो है सर आप ये वाला लो आर टू। तो pi R one into R two लेना होता है। हमारे रिवीजन वीडियो में हमने ये समझाया है, बताया है। अच्छा सर, बढ़िया है सर। पाई को ले लो three point one four, three point one four, R one, R one basically हो गया है इस चीज का आधा, ये जो आपका वॉल्यूम यहाँ पे आया ना थ्री फोर्टी माइनस सिक्सटी, ये आपको हो जाएगा टू एटी। सो टू एटी का भी आधा वन फोर्टी, लेकिन सेंटीमीटर क्यूब है तो भैया उसको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करोगे तो ten to the power minus six.
Are to की बात करोगे यानी कि सर इसका आधा, अगेन 280 का आधा 140, लेकिन किलो पास्कल लेना तो सर अगेन 280 का आधा 140 किलो पास्कल था तो ten to the power three. इसको सिंप्लीफाई करना, एक दो पाँच, तो सर यहाँ से मर के ten to the power minus one, तो ये हो गया है three point one four one ninety six divided by ten. इसको आप यहाँ पे सिंप्लीफाई करो, सॉल्व करो, ये आपको लगभग पॉइंट थ्री के आसपास है, तो आपका आंसर सिक्सटी के आसपास होना चाहिए, which is your option number one. तो सिक्सटी पॉइंट सिक्स जूल के आसपास आपको आंसर आ ही जाएगा, आप चेक कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। भैया ये तो फॉर्मूला पूछ लिया, ये तो फॉर्मूला पूछ लिया, यहीं से दिख रहा है, सवाल को नहीं भी पढ़े ना तब भी हमको पता है कि ये फॉर्मूला हमने जीवन में कहीं ना कहीं देखा है। अब तुम खुद ही सवाल को पढ़ना, खुद ही इस फॉर्मूले को देख लेना, है ना। हमारे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस वाले रिविजन वीडियो में, जो कि आपको अपने आप में ही ऑलमोस्ट डिटेल में है, उसमें मेंशन्ड है। During an adiabatic process if the pressure of gas is found to be proportional to cube of its absolute temperature, P is proportional to T to the power three. अच्छा, तो सर है तो आपको आइडियल गैस प्रोसेस, तो यहाँ पे आप T को रिप्लेस कर सकते थे PV is equal to nRT, यानी कि sir T is proportional to PV, right. तो इसको तुम लिख सकते थे P cube volume cube. तो सर यहाँ पे हम लिख सकते थे कि सर हमारा जो P square volume cube है ना, this is, this is going to be constant, this is going to be your constant, है ना, इसको उधर ले जाते तो। एंड अगर हम आपको यहाँ पे स्क्वायर रूट कर दे तो ये हो जाएगा P V three by two is equal to some constant. तो भैया हमने इसको ले आया है इस फॉर्मेट में, तो यहाँ से हमको दिख रहा है this is equal to your three by two, और हमसे वही पूछा है कि सर ये रेशियो कितना है, तो सर हमारा ये रेशियो हो जाएगा थ्री बाई टू। ठीक है, बढ़िया है सर। अच्छा अगला सवाल देखिए, अगला सवाल देखिए। सवाल में हमसे बोलता है कि the specific heat at constant pressure of a real gas obeying this. तो सबसे पहले बात तो जब ये सवाल, ये सवाल और आखिरी में एक और सवाल हम लोग देखेंगे, वहां पे भी आपको रियल गैस का इक्वेशन दे, दे रखा है कि कहता है कि भैया ये चीज हम लोग फॉलो करवा रहे हैं। तो पहला तो यहाँ पे डिबेट उठता है कि सर हमारा यहाँ पे Dimensions सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो इसमें ठीक है, आ, सामने से भी आपको एनटीए बोल देगा कि भैया यहाँ पे आपको एक वन मल्टीप्लाइड है और वन का यूनिट जो बचा हुआ यूनिट हमको चाहिए था उसको मान लेते हैं। चलो ठीक है, डाइजेस्ट किया हमने उस बात को भी। अच्छा तो कैसे निकाले specific heat at constant pressure. तो भैया C जो आपको होता है that is equal to D Q upon N D T. अगर हम एकदम जनरल बात करें, C आपको होता है D Q upon N D T, और डी क्यू तुम लिखते हो D U plus D W upon N D T. हाँ सर, तो अगर हम एन डी टी को सेपरेट सेपरेट लिख दे तो D W upon N D T, और डी यू को हम, डी यू को हम लिख सकते हैं N C V D T upon N D T. D U आपको हमेशा यही होगा। डी डब्ल्यू की बात करें, भैया कांस्टेंट प्रेशर की बात कर रहा है, तो आप डी डब्ल्यू को लिख सकते थे पी डी वी। बढ़िया है सर। सर हमने यहाँ पे देखा कि N D T, N D T तो आपको मरा, और यहाँ पे आपको आ रहा है C V plus P D V upon N D T. अच्छा, हमको इक्वेशन दे रखा है, ये हमको इक्वेशन दे रखा है P V square is equal to R T. अगर हमारा प्रेशर कांस्टेंट है, दोनों तरफ आप यहाँ पे डिफरेंशिएट करो, प्रेशर तो कांस्टेंट है ना, तो इसका हो जाएगा sir two V D V is equal to R D T. हाँ सर, तो सर हम यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि हमारा जो पी डी वी है that is equal to R D T upon your two V. तो यहाँ पे आप पी डी वी के जगह लिखते R D T upon two V multiplied by N D T. तो हमको यहाँ से दिखा कि sir D T D T तो मरा, and this turn out to be C V plus R upon two V times N. अब यहाँ पे क्या है ना, किसी भी ऑप्शन में आपको एन का जिक्र ही नहीं है, है ना। तो बहुत जगह आप क्या देखोगे सोल्यूशन में ऐसा बोल देता है let's assume N is equal to one, ठीक है। तो यही आपको एनटीए ने भी करा है। ऑफ कोर्स उनको सवाल में क्या तो लिख देना चाहिए कि भैया एन को वन पकड़ लो, इतना सा लिखने में क्या चल जाता उनका। तो उन्होंने जो आंसर दिया है, और ये सवाल को भी चैलेंज किया गया, नो बोनस नथिंग, इसको ड्रॉप भी नहीं किया गया, एंड कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि उन्होंने एन को वन मान के आंसर दिया है। तो C V plus R upon two V, यानी कि सर उनके हिसाब से ऑप्शन नंबर फोर हम यहाँ पे टिक मार रहे हैं, ठीक है। तो हमने आपको यहाँ पे क्या गड़बड़ी है वो भी बताया है, ताकि अगर आपके मन में भी ये सवाल था कि सर एन तो वन दिया नहीं है, सब लोग ऐसा बोलता है अज्यूम कर लो अज्यूम कर लो, ऐसा कोई अज्यूम करने का कोई क्राइटेरिया नहीं है, बट अब जो आपके सामने है वो हमने आपको बताया। अच्छा, कहता है a sample contains mixture of helium and oxygen gas, the ratio of root, ratio पूछा है, root mean square speed of helium and oxygen is how much. तो भैया आपका जो वी आर एम एस है that is equal to under root of three R T by M, three R T by M.
जब दोनों गैस आपको ऐसा मिक्स हो चुका है तो at the end of the day दोनों का टेम्परेचर भी सेम है, दोनों का temperature same, R constant three constant, यानी कि सर आपका जो वेलोसिटी है that is inversely proportional to under root of mass. हमसे पूछ रहा है भैया आपका हीलियम अपॉन ऑक्सीजन, तो मासेस भी ऐसे लिखो ना, पहले ऊपर लिखना मास ऑफ ऑक्सीजन और नीचे लिखना मास ऑफ हीलियम, क्योंकि इनवर्सली था। तो भैया हीली ऑक्सीजन के लिए लिखोगे 32, हीलियम के लिखोगे 4, तो ये आपको कितना हो जाएगा टू रूट टू, है ना, ये आपको मरेगा तो 8 आएगा ना ऊपर, तो, तो टू रूट टू, यानी सर नाइन्थ का ऑप्शन नंबर 2 सही जवाब है। ठीक है सर, बढ़िया है, अद्भुत। ये देखिए क्या बोलता है हमको इस सवाल में, what are we being asked. A total of 48 joule is given to 1 mole of helium kept in cylinder. Heat given है, सिस्टम ने हीट लिया है, तो आपको डेल्टा क्यू पॉजिटिव है 48 जूल्स। नंबर ऑफ मोल्स हमको 1 बोलता है। The temperature of helium increases by 2 degree centigrade, यानी कि सर हमको डेल्टा यू भी पता चल गया है, है ना। डेल्टा यू आपको हमेशा N C B delta T ही होएगा, नंबर ऑफ मोल्स इतना, राइट। हीलियम है तो ये आपको हो जाएगा थ्री आर बाई टू, मानते हो ना, इनर्ट गैस है ना हीलियम आपका, मोनोटॉमिक है। एंड डेल्टा टी आपको कितना है, इंक्रीज हुआ है तो पॉजिटिव 2 होगा। सर 2 से 2 मरा, this is your 3 into R. R हमको बोलता है कि भैया 8.3 ले लो, तो ये आपको हो जाएगा तीन तिया नौ और तीन अट्ठे चौबीस इतना। हमसे लेकिन सवाल में पूछ रहा है वर्क डन, तो भैया delta Q is equal to delta U plus work done by the gas. तो यहाँ पे हम कह सकते हैं work done is equal to delta Q minus delta U, तो this is equal to your 48 minus 24.9, so this is equal to 23.1 joules. क्या ये ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर 4 है अपने पास ये। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था ये तो एकदम। अच्छा ध्यान से देखिएगा भाई साहब, हमसे कह रहा है एनर्जी ऑफ 10, 10, एक मॉलिक्यूल नहीं है, 10 मॉलिक्यूल है। नॉन रिजिड, नॉन रिजिड जब आपको बोलता है तो आप दो एडिशनल डिग्री ऑफ फ्रीडम ले लेना वाइब्रेशन का। डायाएटॉमिक मॉलिक्यूल, डायाएटॉमिक है तो भैया ट्रांसलेशनल का 3 और रोटेशनल का 2, 5 तो आता लेकिन 2 एक्स्ट्रा और लेना पड़ेगा। At temperature T is how much, तो भैया एक मॉलिक्यूल अगर होता, एक मॉलिक्यूल अगर होता तो आपको एनर्जी होता उसका एक डिग्री ऑफ फ्रीडम पे होता हाफ के बी टी, तो 7 है डिग्री ऑफ फ्रीडम, तो seven by two K B T. लेकिन भैया आपके पास तो 10 मॉलिक्यूल है, तो आपका जो टोटल एनर्जी हो रहा है that is 10 multiplied by seven by two K B T, thirty five K B T, यानी कि सर ऑप्शन नंबर 4।
ठीक है, बढ़िया है सर। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपना सवाल question number 12। A mixture of 1 mole of monatomic gas and 1 mole of diatomic gas rigid are kept at room temperature 27 degree centigrade. दोनों का टेम्परेचर आपको बता रखा है। The ratio of specific heat of gas at constant volume respectively is how much? तो ये तो भैया आपको सीवी सीवी खेलने के लिए कह रहा है। पहले केस में आपका सीवी कितना हो जाएगा, मोनोटॉमिक गैस है तो ये आपको हो जाएगा three R by two, and दूसरे केस में डायाटॉमिक है और रिजिड है तो डिग्री ऑफ फ्रीडम 5 ही होएगा, तो फाइव आर बाई टू। तो रेशियो कितना हो जाएगा, इन दोनों को आपस में डिवाइड करोगे तो सर आपको दिखता नहीं कि 3/5 बचा होगा, थ्री बाई फाइव यानी 12 का ऑप्शन नंबर 3 सही जवाब है। रेशियो पूछ रहा है ना आपसे यहाँ पे, सीवी मिक्सचर थोड़ी ना पूछ रहा है जहां पे तुम मिक्सचर का फॉर्मूला लगाने बैठ जाओगे, समझ रहे हो। Two different adiabatic paths for the same gas intersect two isothermal curves. तो क्या हुआ कि 2024 में उन्होंने कार्नोट साइकिल को ऐसा सिलेबस से हटाया, ठीक है, कि हटाओ इसको, जेईई मेंस में बात कर रहे हैं, एडवांस में है आपको। लेकिन अगर तुमने थोड़ा बहुत भी कार्नोट साइकिल देखा होगा तो ये कार्नोट साइकिल का ही आपको ग्राफ दे रखा है, ठीक है। और जब बच्चा वहां पे उसकी एफिशिएंसी को डिराइव करता है या फिर T two by T one is equal to Q two by Q one ये रिलेशन डिराइव करता है, तो कहीं ना कहीं इस प्रोसेस से गुजरेगा जो अभी हम लोग यहाँ पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए, intersect two isotherms, isothermal curves as shown in the PV diagram. तो आपको पता होना चाहिए कि ये दोनों जो है ना, ये दोनों सर कांस्टेंट टेम्परेचर प्लॉट्स है, यही दोनों आपको, ये दोनों नहीं हो सकता है ना। अगर इसमें और इसमें कोई चुनने बोले ए बी और बी सी में, तो ए बी ही आपको निकल के आएगा आइसोथर्मल, क्योंकि सर, सर बी सी का स्टीपनेस ज्यादा है। याद कीजिए, आपको शायद पता होगा डीपी बाई डीवी का जो मैग्नीट्यूड होता है that is, uh, gamma, gamma P by B for an adiabatic process. Adiabatic में ये गामा टर्म एक्स्ट्रा है and gamma is more than 1, तो आपको जो स्टीपनेस है वो एडियाबैटिक में ज्यादा है एज कंपेयर टू आइसोथर्मल में। तो सर बीसी एडियाबैटिक है और ए बी आइसोथर्मल है, ठीक है। अच्छा, ये मान लीजिए कि सर यहाँ पे जो प्रोसेस है उसका टेम्परेचर टी वन है और यहाँ पे जो प्रोसेस है उसका टेम्परेचर टी टू है सर, लेकिन बी टू सी जो है वो तो एडियाबैटिक प्रोसेस है, है ना, राइट। तो सर ये जो बी पॉइंट है वहां पे गैस का वॉल्यूम वीबी है लेकिन गैस का टेम्परेचर टी वन है, तो क्या हम लोग कह नहीं सकते हैं T one V B gamma minus one is equal to C point पे गैस की वॉल्यूम वी सी है लेकिन टेम्परेचर टी टू है, तो हम यहाँ पे कह सकते थे T two V C gamma minus one, equation number 1। अगर हम यहाँ से, अगर हम यहाँ पे डी और ए के बीच में बात करें, अगर हम डी और ए बी, ए के बीच में बात करें तो ए पॉइंट पे गैस का टेम्परेचर तो T1 है लेकिन वॉल्यूम VA है, वॉल्यूम VA है, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, T1 VA gamma minus one is equal to, similarly D point पे temperature T2, this is your VD gamma minus one, ठीक है, एडियाबैटिक प्रोसेस था ना, B to C and A to D, इन दोनों को आपस में डिवाइड करो, T1 T1 मरा, T2 T2 मरा, दोनों तरफ आपको पावर भी सेम है, है ना, तो आप उनको भी हटाओ, तो सर ये आपको हो जाएगा VB by VA is equal to VC by VD। तो VA by VD कितना है, अगर तुम ध्यान से देखोगे तो सर हमारा जो VA by VD निकल के आ रहा है that is your VB by VC। तो सर हमारा VA by VD is equal to VB by VC आपको ऑप्शन नंबर थर्ड में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। चलिए let's move to the next question, question number 14, statement based है। The mean free path of a gas molecule is inversely proportional to the square of molecular diameter, d square होता है, आपको डिनोमिनेटर में बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Average kinetic energy of a gas molecule is directly proportional to the absolute temperature of the gas, बिल्कुल ही सही स्टेटमेंट है आपको, है ना, थ्री बाई टू के टी, तो वहां पे आपको टी क्या है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, तो भैया आपको both the statement one and two are true. अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर 15, क्या कह रहा है हमको इसके अंदर ये लोग। A diatomic gas does 100 joule of work in an isobaric expansion. अच्छा, the heat given to the gas is how much? A diatomic gas does 100 joule of work in an isobaric expansion. तो भैया आपको प्रोसेस आइसोबारिक है, work done, work done in an isobaric process is equal to P delta V. तो क्या तो तुम इसको P delta V लिखो या फिर तुम इसको लिख सकते थे N R delta T, ये क्या लिख दिया हम, डेल्टा V क्यों लिखे हैं, work done is equal to, इसको आप लिख सकते थे एन आर डेल्टा टी। हमको यही वैल्यू 100 दे रखी है कि sir 100 is equal to N R delta T, हम बोले अच्छी बात है, अच्छी बात है, राइट, हीट गिवन। तो सर कांस्टेंट प्रेशर पे जो हीट एक्सचेंज होता है that is nothing but your N C P delta T. अच्छा, एन सी पी कितना होगा, डायटोमिक गैस है तो सी पी आपको हो जाएगा ना seven R by two, right, बढ़िया है। ऑल्दो यहाँ पे आपको गामा दे रखा है, आपको इससे भी समझ में आता होगा कि भैया डायटोमिक के लिए आपको गामा होता है सेवन बाई फाइव, ये आपको है वन पॉइंट फोर, तो ये नहीं देता तब भी सवाल सॉल्व होना चाहिए था। Seven R by two multiplied by delta T, तो यहां से सेवन बाई टू को अकेले करो और एन आर डेल्टा टी आपका हंड्रेड के बराबर है, हाँ सर, तो क्या ये वैल्यू हमको साढ़े तीन सौ जूल यानी कि ऑप्शन नंबर वन दे रही है, ठीक। चलिए अगला सवाल देखें, क्वेश्चन नंबर सोलह।
कह रहा है the volume of an ideal gas, आपको गामा दे रखा है उसका, is changed adiabatically from 5 liters to 4 liters. The ratio of initial pressure to final pressure is how much? Oh ho ho, simple. Sir, P1 V1 gamma is equal to P2 V2 gamma. तो जनाब अगर दोनों तरफ हमारे को वॉल्यूम ही है तो लीटर्स लीटर्स को फिलहाल रहने दो, यूनिट चेंज करके भी फायदा नहीं होगा, right. Ratio of initial and final, तो सर P1 हमारा इनिशियल प्रेशर है, इनिशियल वॉल्यूम हमारा 5 है, तो 5 to the power three by two is equal to P two हमारा final pressure, 4 to the power three by two. तो हमसे तो पूछा गया है initial pressure by final pressure, तो ये आपको हो रहा है four by five whole to the power three by two. तो पहले क्यूब कर लो, पहले इसको क्यूब कर लो तुम यहाँ पे। तो भैया 4 का क्यूब आपको कितना हो जाएगा, this is going to be your 64, और ये आपको निकल के आ रहा है 125, और यहाँ पे आपको ये रूट अभी भी बचा हुआ है। अब 64 का रूट आपको हो जाएगा 8, 125 का हो जाएगा 5 रूट फाइव। तो यहां से हमको दिख रहा है option number 3 is the correct one. ठीक, चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 17। जैसा कि हमने बोला शुरुआत में कि भैया सेम सवाल आपको आगे देखने के लिए मिलेगा एंड ऑप्शंस भी आपको मिला जुला के सेम ही है। जहां पे आपको 1 मोल ऑफ गैस है, आपने उसको एडियाबैटिकली एक्सपैंड किया है, डबल इट्स वॉल्यूम। आ, अगर किसी ने वो वाला डिस्कशन नहीं देखा है तो हम उसको यहाँ पे फिर से डिस्कस कर रहे हैं, राइट। आपका भरोसा नहीं है, है ना, कि आप लोगों ने उसको देखा है कि नहीं अभी तक। तो यहाँ पे हमने आपको बोला कि भैया आप इस्तेमाल करते temperature volume three by two minus one is equal to final temperature, final volume is double, तो two V gamma minus one, बढ़िया है सर। तो वॉल्यूम वॉल्यूम ये टर्म आपको मरता, यहां से आपको फाइनल टेम्परेचर निकल के आता था टी बाई रूट टू, तो आपका जो वर्क डन है that is equal to क्या है, एडियाबैटिक में वर्क डन कितना होता है, N R delta T upon one minus gamma, number of moles आपको 1 है, तो R T final minus T initial, final है आपको T by root two, initial इतना है one minus three by root two. आप इसको थोड़ा सा सॉल्व करो, रीअरेंज करो, तो आपको यहाँ पे R T two minus root two आता हुआ दिखना चाहिए, यानी 17 का ऑप्शन नंबर 1 होता। ठीक है, हमने फिर से सॉल्व किया है जस्ट because प्रैक्टिस हो जाएगा, क्या ही दिक्कत है। ये देखिएगा सवाल, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18। The temperature of a gas is minus seventy eight degree centigrade and the average translational kinetic energy of its translational kinetic energy. तो भैया जब डिग्री ऑफ फ्रीडम ही आपको 3 होता है तो आपका मोनोटॉमिक हो डायटोमिक हो, आपका ट्रांसलेशनल वर्ड इस्तेमाल कर दिया है तो वो तो फिक्स हो गया है। इज के, ठीक बात है, समझिएगा। तो आपका जो ये काइनेटिक एनर्जी हो जाएगा that is proportional to your temperature itself, समझ रहे हो, है ना। आप अगर थ्री बाई टू के टी के हिसाब से भी जाओ, आप उसको आ, 1 मोल के लिए भी कन्वर्ट कर दोगे तो आपको टेम्परेचर के प्रोपोर्शनल ही निकल के आएगा आपका kinetic energy. The temperature at which the kinetic energy of the molecule of the same gas becomes twice of K is how much? Twice of K. तो भैया यहाँ पे हम कह सकते हैं कि two K upon K is equal to, ये टेम्परेचर हमको जानना है एंड शुरुआत में आपका टेम्परेचर कितना है माइनस सेवेंटी एट, लेकिन माइनस सेवेंटी एट से काम नहीं चलेगा, हमें ऐसा उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा केल्विन में, केल्विन में तो इसमें टू सेवेंटी थ्री ऐड करना पड़ेगा अपने को, ठीक है। तो 73 होता तो दो सौ, वन नाइन्टी फाइव, तो यहाँ पे आया आपका 195, के से के मरता तो फाइनल टेम्परेचर जो होगा two into one ninety five, पाँच ना होता तो 380, तो 390 केल्विन। लेकिन आंसर हमको अब चाहिए डिग्री सेंटीग्रेड में, राइट। तो 390 माइनस 273 डिग्री सेंटीग्रेड, बढ़िया है सर। इसमें तुम जोड़ दो 17 तो हो गया 290, और 100 और जोड़ दो, राइट। तो भैया आपको यहाँ पे आ रहा है 117 डिग्री सेंटीग्रेड, 18 का option number 2 is the correct one, ठीक है सर। अच्छा, ये है आपका last question of the session. Of course भारी मात्रा में कंट्रोवर्शियल भी बता देते फिर भी। अच्छा, a real gas within a closed chamber at 27 degree centigrade. तो यहाँ पे उन्होंने ना सवाल में बोला कि आपके पास एक क्लोज चेंबर है, real gas at a temperature of 27 degree centigrade undergoes the cyclic process as shown in the figure. The gas obeys PV cube is equal to RT equation for the path A to B. A to B में हमसे कहता है कि गैस इसी इक्वेशन को फॉलो कर रहा है। The net work done in the complete cycle is how much. ठीक बात है, आर की वैल्यू कहता है हमसे 8 ले लो।
तो सर हमारा जो सी टू ए है उसमें तो कोई वर्क डन है ही नहीं। Work done is equal to work done from A to B plus work done from B to C plus work done from C to A. C to A constant volume है भैया, वॉल्यूम का ही चेंज नहीं तो ये work done zero. B to C का वर्क डन सॉल्व करना इज फेयरली सिंपल। आप बी टू सी जा रहे हो भैया, कांस्टेंट प्रेशर है लेकिन वॉल्यूम आपको डिक्रीज हुआ है, तो आप यूज करते हैं P delta V. Pressure is ten only, pressure is ten only, लेकिन आपका जो डेल्टा we है वो नेगेटिव आता, टू माइनस फोर यानी कि माइनस टू। सर ये हमको निकल के आ रहा है work done from A to B minus twenty. अब कष्ट आता है ए टू बी का वर्क डन को सॉल्व करने में, जब हमको कुछ कहा ही नहीं जा रहा है, राइट, हमको कुछ नहीं कहा जा रहा है कि ए टू बी आपको एडियाबैटिक है कि आइसोथर्मल है कि क्या है, आपको सिर्फ एक यहाँ पे रिलेशन दे दिया है, है ना। रियल गैस है, PV is equal to NRT तो फॉलो कर नहीं रहा है, कुछ और फॉलो कर रहा है अपने मन में। तो इसका जब आप वर्क डन सॉल्व करने का प्रयास करेंगे तो आप बोलेंगे सर इंटीग्रल पी डी वी, यही सबसे बेसिक मेथड है। प्रेशर का इक्वेशन है यहाँ पे आपको R T upon volume cube, R T upon volume cube D V. अब जनाब ए टू बी आपको कोई आइसोथर्मल प्रोसेस तो है नहीं कि आपको टेम्परेचर कांस्टेंट है, आप आर टी को बाहर निकाल दो, है ना। अमूमन हर जगह आप देखेंगे लोगों ने आर टी को बाहर निकाल दिया है, ठीक है। और यहाँ पे आई स्टूडेंट से, लेकिन होता क्या है कि एक इंस्टीट्यूट सोल्यूशन को लिखता है एंड बाकी सब लोग उसका कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट चालू कर देते हैं, है ना, without even putting the brains. And ये सवाल को चैलेंज करने के बावजूद एनटीए ने जो इसका ऑफिशियल आंसर दिया था, जहां तक मुझे ध्यान में ऑप्शन नंबर टू दिया था, लेकिन ये गलत है, इसमें अभी भी कुछ आ, सही नहीं, गड़बड़ी क्या है। मान लीजिए कि हमने ए टू बी को बोल दिया आइसोथर्मल प्रोसेस, ठीक है, कि सर हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट है। अब ए टू बी हमारा सर ये रिलेशन को फॉलो कर रहा है, अगर सर हमारा टेम्परेचर कांस्टेंट है तो पीवी क्यूब का प्रोडक्ट भी सेम होना चाहिए। ए पॉइंट पे, ए पॉइंट पे अगर तुम पीवी क्यूब देखो तो ए पॉइंट पे प्रेशर ट्वेंटी है, ट्वेंटी मल्टीप्लाइड बाई वॉल्यूम कितना है टू, टू का क्यूब कितना है आठ, ये आएगा एक सौ साठ। यहां पे अगर तुम देखोगे तो बी पॉइंट पे प्रेशर है टेन मल्टीप्लाइड बाई वॉल्यूम चार है, चार का क्यूब करोगे तो कितना आएगा सिक्सटी फोर, ये आपको आ रहा है छह सौ चालीस। तो भैया बराबर तो है ही नहीं, तो हर पॉइंट पे कहां से बराबर होगा जब ए और बी पे ही हमको बराबर नहीं मिल रहा है। सर ये तो श्योर है कि हमारा ए टू बी कोई आइसोथर्मल प्रोसेस है नहीं, ठीक है। तो सवाल गड़बड़ है, सवाल को हम लोग अप्रोच नहीं कर सकते, इसको छोड़ना पड़ेगा।
ठीक है, it should have been dropped. अब हम आपको बताते हैं कि क्या रॉन्ग सोल्यूशन इसका है और उसके वजह से क्या आपको आंसर आ रहा है। माना जा रहा था कि सर सवाल में तो बोल रहा है ना कि a real gas within a close chamber at 27 degree centigrade, तो सर क-, कहीं ना कहीं सवाल बोल रहा है कि इसको ले लो कांस्टेंट टेम्परेचर, ऐसा बोल नहीं रहा है, मानना है लोगों का, तो ले लेते चलो फिलहाल के लिए, आपको इसका गलत सोल्यूशन भी दिखाते हैं। तो भैया अगर हमने टेम्परेचर को कांस्टेंट माना तो आरटी को तुम बाहर निकाल लेते है ना, आपको यहाँ पे मिलता v to the power minus three D V, limit कहाँ से कहाँ तक, ए सु ए टू बी, यानी टू टू फोर हमारा यहाँ पे लिमिट हो जाता, दो से लेके चार हमारा यहाँ पे सर लिमिट हो जाता। R T sir v to the power minus three का इंटीग्रेशन कितना होगा, क्या लिखते हो, v to the power minus three plus one upon minus three plus one. तो सर ये, ये हमको निकल के आ रहा है माइनस टू, तो यहाँ हो गया माइनस टू, और यहाँ पे हमको निकल के आ रहा है वन बाई वी स्क्वायर। तो जनाब एक काम कीजिए ना, ये माइनस टू को तुम यहाँ रखो फिलहाल के लिए, और इस यहाँ पे आपको आ जाएगा वन बाई वी स्क्वायर, उसमें लिमिट पुट करते फोर और टू करके, तो एक बार फोर पुट किया तो इतना, एक बार टू पुट किया तो इतना हो जाता। अच्छा माइनस को ऑफकोर्स तुम अंदर भी भेजते, तो यहाँ से हो जाता आपको आर टी अपॉन, और यहाँ से फोर कॉमन निकाल के बाहर खींच लो तो आठ बाहर आता, यहाँ पे आपके पास बचता one minus one by four, है ना, हमने माइनस को भी अंदर भेजा है, तो ये हमारे को हो रहा है R T upon eight multiplied by three by four. अब आर की जगह लोगों ने आठ ले लिया तो आठ ले लो, या फिर एक काम करो ना, आर और आठ को मार भी दो। टेम्परेचर की जगह उन्होंने तीन सौ केल्विन ले लिया है तो तीन सौ ले लेते हैं हम लोग भी, तीन सौ मल्टीप्लाइड बाई तीन बटा चार, सही बात है सर। तो ये हमको निकल के आ रहा है नौ मल्टीप्लाइड बाई पच्चीस, तो सर ये हमको निकल के आ रहा है दो सौ पच्चीस माइनस बीस, यानी कि सर दो सौ पाँच जूल। तो यही है जो आपको दिया जा रहा है, बट ऑफ कोर्स हमने जो यहाँ पे असम्पशन लिया है वो सरासर गलत है, हमने आपको यहाँ पे प्रूव करके भी दिखाया है कि क्यों वो इनकरेक्ट है। ठीक है, तो आपके मन में अगर वो दुविधा था, so I must have cleared it. चलिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, हिट that like button, अपन मिलते रहेंगे। तब तक के लिए take care, wish you all the very best and bye bye.